फाइनली रियलमी ने अपना एक और नया smartphone Realme Narzo 70 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ मोटोरोला कंपनी का popular smartphone Moto G64 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। क्योंकि फ़ोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ रियलमी के narzo 70 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto G64 5G जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से कम की प्राइस में पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7025 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोगों को रियलमी के narzo 70 5G में बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। पर मैं आप लोगों को एक बात क्लियर कर दूं, अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। वही इन दोनों स्मार्टफोन के अगर अंततः स्कोर की बात करी जाए तो एक तरफ moto G64 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स नाइन्टी सेवन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के narzo 70 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फाइव लैक्स एट्टी नाइन थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जीएफएक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ moto G64 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के narzo 70 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी तो काफी ज्यादा बेटर रियलमी के narzo 70 5G में देखने को मिल जाती है। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की फुल एच डी प्लस पाँच होल वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ moto G64 5G में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की फुल एच डी प्लस पाँच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए, वैसे तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसा मेगापिक्सल वाला सेमी अपर्चर का प्राइमरी कैमरा देखने को मिल जाता, पर कम प्राइस होने के बावजूद moto G64 5G के कैमरे में ज़्यादा एडवांटेज देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट अपर्चर देखने को मिल जाता है। क्वाड पिक्सल टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। बाकी का दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ और फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस moto G64 5G के कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के narzo 70 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ 1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। पर, पर realme narzo 70 5G के बैक कैमरे से 4K वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं, पर कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो सेल्फी के मामले में तो इतना ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलता है। एक तरफ moto G64 5G में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.4 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.45 अपर्चर देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद Moto G64 5G में डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ साथ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी के मामले में तो दोनों स्मार्टफोन के पास एडवांटेज देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Moto G64 5G में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 33 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए एक तरफ Realme के Narzo 70 5G में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ Moto G64 5G में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में एट जीबी रैम वाला नया ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को Moto G64 5G की तरफ जाना चाहिए। पर अगर आप लोग एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे या फिर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को Realme के Narzo 70 5G की तरफ जाना चाहिए।